नमस्कार में दिपाली अब सभी का स्वागत दिपाली आइस्टु में करती हूं और देखते हैं आज का दिन निकी तीन अप्रेल दोभजार तेस्ट कैसा जाने वाला है तो चलिए शरुआत करते हैं मेर शाशी वालों के साथ मैं शाशी वालों अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए कुछ ना कुछ नई सूचना लेकर आ सकता है खास दोर पे अगर आप स्थिर्ता को ढूंटे हुए आ रहे हैं काफी दिनों से एक स्ट्रॉंग फांडेशन अपने लिए अक्तियार करने की सोच रहे हैं तो आज के दिन आपको उसका संकेत सूचना या कोई पॉजिटिव इंडिकेशन मिल सकता है साथी साथ आपके परिवार में कोई ना कोई शुब संकेत समाजा रहा सकता है जो आपके लिए काफी ज़्यादा लाबदायक हो सकता है खास तो और अगर आप प्रॉपर्टी निवेश करने के लिए एक्षुक हैं और पूरे परिवार के साथ कोई अब्रॉड मूफ करना चाहते हैं या रिलोकेट करना चाहते हैं विदिन दे कंट्री ओलसो तो वो परिस्तिती आज के दिन आपके लिए शुब सावित हो सकती ह बात करते हैं विशब राशी वालों के लिए विशब राशी वालों आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपको अपने स्वास के प्रति थोड़ा सा सचेत रहने के लिए कहता है आज के दिन आपको उन सभी तक्थ्यों को विचारना चाहिए जहां पर आपको लग किसी भी तरह से किसी भी चीज़ को जो स्वास संबंदी हो उसको ना तो आपको लाइकली लेना है ना उसे इग्णोर करने की कोशिश करनी है साथी साथ आज के दिन प्रोफेशनली जैसा चल रहा है काबिले तारीफ है कि आप आज के दिन जहां पर खड़े हैं आप अपनी महनत के ही वज़ा से हैं इसी तरह से चलते चलिए आपके लिए पर इस सितियां प्रोफेशनली भी आज के दिन अच्छी होती भी नज़र आए जहां पर आपको लगता है कि आपको कोई remedy लेनी चाहिए, कोई exercise करनी चाहिए, lifestyle में चेंज करना चाहिए, जिस भी तरह का आपको लगता है कि कोई भी आपको damage control system बनाना चाहिए, उस पे आप बनाए और उसको अपने जीवन में उतारें, आपकी परिस्थिती तभी और बहतर रूप से positive होगी, साथ ही साथ, लंबे समय से चल रहा, कोई पारिवार एक तनाव अपसाजा होता हुआ ना जहरा आएगा, कहने का मतलब यह है कि उसमें भी अब आपको positivity देखने को मिलेगी, बात करते हैं करकराशी वालों के लिए, करकराशी वालों आज के दिन की मैं बा आज का दिन कोई ना कोई सुखद समचार या शुब संकेत लेकर आ सकता है, आपके परिवार का सदस से कोई आपको बहुमले राय दे सकता है, और अगर आप उस राय का पालन करेंगे तो देखेंगे कि आपकी परिस्तितिया और अच्छी होती जा रही है, साथी साथ, कोई अगर आपका आर्थिक तनाव चल रहा था, वहाँ पर भी अपरिस्तितिया आपके लिए सुलचती हुई नजर आएंगी, कहने का मतलब यह है कि आज के दिन आपके लिए परिस्तितिया अनकूल होती नजर आएंगी और आप ही के मेहनत के थ्रू आप रिजल्ट देखेंग बात करते हैं सिंग राशी वालों के लिए, सिंग राशी वालों जिस तरह की परिस्तिति आपके लिए जीवन में हो रही है, काफी शुब संकेत है, पाजिटिविटी के साथ आगे बढ़ते चलिए, अपने आपको आपको संतुलित रखना है, साथी साथ आज के दिन नकरा लोगों को जो आपके confidence level को या manubal को नीचे लेकर आते हैं, उने अपने जीवन से आपको खटाना है, या उन परिस्तितियों को या triggers को या situations को avoid करने की कोशिश करनी चाहिए, साथी साथ आज के दिन अगर आपको लगता है, कि आप किसी परिस्तिति पे या किसी एक लक्ष क को पाना चाहते हैं और उसकी आपने proper planning करी है, तो वैसे ही चलते चलिए, आपको शुप संकेद जरूर देखने को मिलेगा, बात करते हैं करने राशी वालों के लिए, करने राशी वालों आज के दिन के मैं बात करूं, तो आज का दिन आपके लिए सब तरफ से positivity लेकर आए उस चीज के परती आज के दिन आपका रुजान रहेगा, एट पीस रहने की कोशिश करेंगे, उन सभी तथियों को विचार पाएंगे, अवलोकन कर पाएंगे, अंतरद्वन्द अगर आपका अपने आप से चल रहा था वो भी आज सुलशता हुआ ना जर आएगा कहने का म आपकी स्ट्रॉंग थी, लोग आपके काम की तारीफ भी कर रहे थे, लंबे समय से चल रहा, कोई भी अगर तनाव था जो आर्थिक रूप से आपको परिशान कर रहा था, अब वो भी आपके लिए सुलशता हुआ ने सरा रहा है, कोल विला के आपने अपने एफर्ट से अ साथ, आपका छोटा-मुटा विवाद हो सकता है, तो शब्दों का प्रयोग उसोथ समझ कर आज के दिन करने की जरूरत है, बात करते हैं विश्टिक राशी वालों के लिए, विश्टिक राशी वालों आज के बात कर रहूँ तो आज का दिन को थोड़ा सा और आगे कोई भी चीज आप अपने लिए अक्तियार करना चाहते हैं और चलते चलते वहां पर कोई नेगेटिविटी आ रही है तो मैं कहूंगी कि उस पे आज के दिन आपको विचार विमर्श करना चाहिए उन सभी लोगों से जो आपके लिए हो सकते हैं साथी साथ आज के दिन प्र आज का दिन पॉजिटिविटी को इंब्रेस करने का है आज का दिन अपने लक्ष की पूर्ती करने का है आज का दिन अपने मन को शांत करके पॉजिटिविटी को अक्तियार करके आगे बढ़ने का है कुल मिलाकर आज के दिन आपकी परिस्टितियां मा की कृपा से भगवत सकते हैं या उन परिवार के साथ आप मूफ कर सकते हैं अब राच सेटिलमेंट की भी अब आपकी परिस्तिती क्लेर आउट होती हुए नजर आएगी आज के दिन आपके द्वारा किया गया कोई भी कारे या कोई भी लिया गया निरने आगे के लिए आपकी फ्यूचर को कहीं ने कहीं बल्वान बनाता हुआ दिखाई देगा बात करते हैं मकर राचिवालों के लिए मकर राचिवालों आज के दिन की मैं बात करूँ तो आज का दिन आपको अपनी पॉजटिवीटी को विचार पाएंगे जहां पर आपको पास्ट में प्रॉब्लम्स होती थी यानि कि आज के दिन आप अपनी वीक्नेस को पकड़ भी पाएंगे समझ भी पाएंगे और उस पे काम भी कर पाएंगे आज के दिन जरूरत है अवलोकन करने की उन सभी तत्यों पर जहां पर आपको लगता था कि आप चलते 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 रुक रहे थे अगर आप अपने लिए कुछ आपने रेजलुशन्स लिये हैं और आप नहीं उसकी पूर्ती कर पा रहे हैं आज से वो परिस्तितियां आपके लिए फेवरबल होती हुए नजर आएंगी बात करते हैं कुमराशी वालों कुमराशी वालों मन आपका शान्त रहेगा सामानिता परिस्तिती चलेगी कुछ खास उतार चलाओ देखने को नहीं मिलेगा लेकिन आज से आपका confidence लेवल में इजाफा होता हुआ नजर आएगा थोड़ा सा रिलाक्स भी रहेंगे विगत कई दिनों से अगर stressed out हो रहे थे emotionally थोड़ा सा प्रेशराइस फील कर रहे थे या बंदे-बंदे फील कर रहे थे तो थोड़ा सा चल आउट आप अपने आपको होता हुआ देख लेंगे यानि की मन आपका शान्त रहेगा जहां पर बिगत कई दिनों से कोई परिशानी आपको अंदर ये अंदर खाय जा रह आपका अवलोकन करने का है जहां पर चलते चलते आपको नेगटिविटी देखने को मिलती है अगर आप बहुत सालों से बहुत महीनों से बहुत दिनों से किसी एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहे है कोई एक आपके जीवन में लक्ष है घर बना रहे है प्रॉपर्टी लेने क कुछ न कुछ प्लानिंग करते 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 उसके बीच में कही न कहीं ब्लॉके जा रहा है तो आज के दिन आपके लिए परिस्थितियां अनुकूल बनेंगे कि आप उन सभी तथियों को ब्लॉके जिसको रिव्यू कर पाएंगे उस पे काम कर पाएंगे और अपनी परिस्थिति को और सदा मजबूत कर पाएंगे आज के दिन आपके परिवार का सपॉर्ट आपके साथ बना रहेगा तो कुल मिला के आज का दिन आपके लिए प्रॉपर्टी निवेश से संबंदित परिवार से संबंदिद, investment point of view से संबंदिद या धन अर्जित करने के point of view से काफी ज़्यदा positive माना जा सकता है इसी के साथ मुझे आ गया दीज़ें, मैं कल फिर आजर होंगे, नमस्कार